नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का StudyIQ IAS Hindi के इस कार्यक्रम में, जहां पर हम सभी भारतीय अर्थव्यवस्था की रमेश सिंह नाम की जो पुस्तक है उस पर, उसके आधार पे अपनी भारतीय अर्थव्यवस्था की समझ को बेहतर और सरल करने का प्रयास करते हैं। मैंने ये भी कहा कि अपनी समझ को हम बेहतर नहीं करते बल्कि अपनी समझ को सरल करते हैं, क्योंकि इस बात को समझने की आवश्यकता है कि किसी चीज को अगर आप सरलता से नहीं समझ पा रहे हो तो उसका मतलब यह है कि आपको उसे और बेहतर तरीके से समझने की आवश्यकता है। जब मैं पढ़ाना शुरू कर रहा था, जब एक जमाना था जब मैं, मैं जब मैंने शायद पहली बार सोचा कि यार मैं एक टीचर बन सकता हूं, मैं पढ़ा सकता हूं, मुझे लगता है कि मैं ठीक-ठाक पढ़ा दूंगा, तब मैंने कहीं पर ये एक फ्रेज पढ़ा था, ये एक कोट पढ़ा था कि अगर आप किसी चीज को बेहद सरल करके नहीं पढ़ा सकते तो आपको खुद उस चीज को और पढ़ने की आवश्यकता है। एक शिक्षक का जो काम होता है वो ये नहीं होता कि वो जटिल चीजों को जटिलता के साथ पढ़ाए। हाँ, उसका मतलब ये भी नहीं होता कि वो जटिल चीजों को मजाक मस्खरी के साथ पढ़ाए, लेकिन निश्चित तौर पे जब तक हम जटिल चीजों को सरल बनाकर उनको ऐसा ना बना दें कि आप उनको आसानी से समझना शुरू कर पाएं, तब तक हमारा काम खत्म नहीं होता। इस कार्यक्रम में क्योंकि भारतीय अर्थव्यवस्था UPSC के सिलेबस का शायद सबसे जटिल भाग माना जाता है, आमतौर पे आप बच्चों से बात करेंगे, छात्रों छात्राओं से बात करेंगे तो आपको यही मालूम चलेगा कि सबसे जटिल हिस्सा जो सिलेबस का हर कोई बताता है वो भारतीय अर्थव्यवस्था को बताता है। तो जब यह कार्यक्रम मैंने शुरू किया था तो इस कार्यक्रम को लेके मेरे दिमाग में यही एक संकल्पना थी, यही एक विचार था कि भारतीय अर्थव्यवस्था को बच्चों के दिमाग में जो एक उसकी छवि है कि यार ये बड़ा जटिल विषय है, ये छवि बदल जाए। मुझे नहीं पता इसको पढ़ के आप में से कितने लोगों का चयन होगा या नहीं होगा, मैं नहीं जानता कि आप में से कितने लोग कौन सा एग्जाम दे रहे हैं। यूट्यूब पे हमारे पास बच्चों का डेटा नहीं होता, तो मैं नहीं जानता कि आप में से कितने लोग UPSC की परीक्षा दे रहे हैं या अन्य किसी राज्य की सिविल सेवा की परीक्षा दे रहे हैं या फिर कोई अन्य परीक्षा दे रहे हैं या फिर आप अपने स्कूल या कॉलेज में इकोनॉमिक्स पढ़ते हैं, मैं नहीं जानता, या फिर आप एक जनरल एंथुजियास्ट हैं। मुझे ऐसे भी कई लोगों से मेरी बातचीत हुई है पिछले दिनों जो पढ़ाई नहीं करते हैं, जो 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 छात्र नहीं है, लेकिन वो जनरली अर्थशास्त्र विषय को जानना, समझना, सीखना चाहते हैं। बचपन से उनमें क्यूरियोसिटी रही है। अब वो कहीं नौकरियां कर रहे हैं, लेकिन तब भी उनको इस कार्यक्रम के बारे में पता चला, कुछ एक एपिसोड्स उन्होंने देखे, उसके बाद वो इस कार्यक्रम से जुड़ गए, वो रेगुलरली इस कार्यक्रम को देखते हैं। तो आप में से जो कोई भी इस कार्यक्रम को देखता है, मैं चाहता हूं, मैं जानना, मैं ये बिल्कुल सुनिश्चित करना चाहता हूं कि आप सभी के दिमाग में अर्थशास्त्र की जो छवि एक कठिन विषय की है, उस छवि को मैं बदल पाऊं। इतनी भाषणबाजी आज मैं इसलिए कर रहा हूं कि आज जो है एक थोड़ा सा खास मौका है। वो खास मौका यह है कि आज हमारे इस कार्यक्रम का सौवां एपिसोड है।
तो हालांकि कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, हर अलग अलग कार्यक्रमों के एपिसोड बस एक संख्या होती है, मैं हमेशा ये कहता हूं कोई ऐसी खास बड़ी बात नहीं होती, ना सौ में ना पचास में, लेकिन तब भी एक अच्छी चीज ये है कि सौ एपिसोड्स तक आप में से बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जो शायद पहले एपिसोड से मेरे साथ हैं। आप में से बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जिन्होंने शायद वो शुरुआत के पांच छह एपिसोड्स देखे होंगे जिनमें आवाज थोड़ी दूर से आती थी, खराब आती थी, शायद मैं भी उतना ज्यादा कंफर्टेबल, उतना ज्यादा एक सहज नहीं था कैमरा के सामने आपसे बात करता हुआ, क्योंकि इस फॉर्मेट में इस तरह से पढ़ाने का मेरा भी ये पहला अनुभव था। लेकिन आप लोगों ने मेरे में विश्वास जताया, आप लोगों ने इस कार्यक्रम में विश्वास जताया, और कोई भी शिक्षक उतना ही अच्छा शिक्षक होता है जितने अच्छे उसके छात्र होते हैं। तो अगर आज मैं ये कह सकता हूं कि भाई मैं एक अच्छा शिक्षक हूं, अगर कोई मुझसे पूछता है कि आप क्या करते हैं और मैं उसको अच्छे से बताता हूं कि मैं एक शिक्षक हूं और मैं एक अच्छा शिक्षक हूं, तो उसमें जितना योगदान मेरा है, जितना योगदान मेरे परिश्रम, मेरे श्रम, मेरी मेहनत, मेरी स्किल का है, उससे भी कहीं ज्यादा योगदान आप सबके परिश्रम का है, आप सबके सम्मान का है, आप सबके स्नेह का है। आप सब लोग पहले एपिसोड से लेके मेरे साथ जुड़े रहे, आप लोगों ने समय समय पर फीडबैक दिए, आप लोगों ने समय समय पर हौसला बढ़ाया। मुझे याद है जब मैंने ये कार्यक्रम शुरू किया था, मैं एक हेल्थ की प्रॉब्लम से जूझ रहा था। आप लोगों ने कई बार देखा होगा मैं एक छड़ी लेकर पढ़ाता था क्योंकि मैं सीधा खड़ा नहीं हो पाता था। उस समय आप लोगों में से इतने सारे बच्चों ने मेरी हेल्थ के लिए अच्छे संदेश भेजे, अच्छी दुआएं भेजी और आप बहुत काम आया यार ये सब। जब आप एक कठिन समय में होते हो तो दुआएं जो होती हैं, अच्छे अच्छे विचार जो होते हैं, उनसे बड़ा हौसला मिलता है। आप लोगों ने बहुत हौसला दिया, बहुत सम्मान दिया, बहुत प्यार दिया, बहुत आप लोगों ने झगड़ा भी किया, ऐसी बात नहीं है। मुझे आलोचना वाले मेल भी आए कि सर ये क्यों नहीं कराया, ऐसे क्यों नहीं कराते। तो लेकिन मैं हमेशा बोलता हूं कि यार अगर आप झगड़ा करते हो मेरे साथ, आप मेरे आप मेरे को कभी इस तरह से भी लिखते हो, तो मुझे ऐसा लगता है कि आप मुझे अपना मानते हो, आप इस कार्यक्रम को अपना मानते हो। क्योंकि यार अननोन आदमी से कौन झगड़ा करता है ना, आप, आप झगड़ा आप, आप अपने परिवार वालों से ही करते हो ना। अननोन अनजान व्यक्ति से कौन झगड़ा करता है? कोई नहीं करता। तो ये कार्यक्रम बेटा, ये जो कार्यक्रम है भारतीय अर्थव्यवस्था का जो रमेश सिंह पुस्तक पे आधारित है, ये atuljain का कार्यक्रम नहीं है, ये StudyIQ IAS Hindi का कार्यक्रम नहीं है, ये आपका कार्यक्रम है। आप लोग इस कार्यक्रम के मालिक हैं, आप लोगों ने इस कार्यक्रम को बनाया है, जहां तक भी हम लेकर इसको आ पाए हैं वो सब आपके कारण हुआ है। आगे भी इसे जहां तक लेकर जा पाएंगे वो आपके कारण ही लेकर जा पाएंगे। तो मैं एक बार आपको बस ये बता दूं कि मेरे दिमाग में इसको लेकर क्या है। मुझे पता है कि Economics जो है वो उतना एक जूसी सब्जेक्ट जो होता है जिसमें बड़ा मजा आता है, बड़ा एंटरटेनमेंट होता है, उस तरह का विषय शायद नहीं है। मैं कोशिश करता हूं बहुत एग्जाम्पल्स देने की, बहुत सरल तरीके से पढ़ाने की, लेकिन तब भी कुछ चीजें हैं जो मैं मुझे लगता है कि मेरी एक पेशेगत मर्यादा है, प्रोफेशनल बाउंड्री है, उसके बाहर मैं नहीं जाता। मैं घटिया प्रकार के मजाक नहीं करता, उस तरह की चीजें हमारा पूरा संस्थान उसमें बिलीव नहीं करता, विश्वास नहीं करता, उस तरह की चीजें हम लोग नहीं करते। और मैं विषय की गंभीरता को भी बनाए रखना चाहता हूं। मैं ये नहीं चाहता कि ये क्लास बस एक मजाक बन जाए। मैं ये भी चाहता हूं कि आप जब इस क्लास में आए तो आप एक गंभीरता से पढ़ने के मूड से आए। तो इसीलिए मुझे पता है, मैंने देखा है कि भाई यूट्यूब पर जो आ, मजाक वाले वीडियोस होते हैं या जो टीचर्स पढ़ाते, मतलब इतना पढ़ाते हैं और इतना मजाक करते हैं, उनके वीडियोस बहुत ज़्यादा वायरल होते हैं। लेकिन ये एक चयन है, ये एक चॉइस है जो हम लोगों ने की है कि हमको इतनी वायरलिटी नहीं चाहिए, हमको एक शिष्ट, एक सही, एक डिसेंट पढ़ाई वाला माहौल चाहिए। तो मेरा इस कार्यक्रम को लेके जो विजन भी है, आज 100 एपिसोड्स हो गए हैं, शायद 100 एपिसोड्स और होंगे, 100-150 एपिसोड, 100-125 एपिसोड्स इस कार्यक्रम के और होंगे, मेरे को जो लगता है उसके हिसाब से। तो इस कार्यक्रम को लेकर मेरा विजन भी यही है कि आने वाले भविष्य में, आप लोग जो पढ़ रहे हैं आप तो रियल टाइम पढ़ रहे हैं, लेकिन आने वाले भविष्य में भी कोई भी बच्चा अगर UPSC की तैयारी करना शुरू करे, कई बार क्या होता है कि कार्यक्रम जब चल रहे होते हैं उससे ज्यादा बड़ा, उससे ज्यादा महत्वपूर्ण कल्ट स्टेटस जो होता है उनको खत्म होने के बाद मिलता है। तो मैं ये चाहता हूं कि भविष्य में जब ये कार्यक्रम समाप्त हो, जब ये कार्यक्रम कंक्लूड हो और उसमें भी 5 साल बाद कभी कोई बच्चा UPSC की तैयारी करना शुरू करे तो उसको ये ये वो बताए कि हाँ इकोनॉमिक्स करनी है तो एक बार आप StudyIQ IAS Hindi पे जाके जो atuljain सर की रमेश सिंह वाली सीरीज है उसको पूरा देख लो, हो गया, इकोनॉमिक्स सॉर्ट हो गया आपका। तो उस तरह का एक स्टेटस इस कार्यक्रम को मिले, ये मैं चाहता हूं। इसके लिए आप सभी का, आप सभी ने जो अब तक सहयोग दिया है उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी अपना सहयोग आगे भी देते रहें, इस बात की मैं आपसे आकांक्षा करता हूं। चलिए बहुत हो गया, 100 एपिसोड्स हुए हैं, काम खत्म नहीं हुआ है और 100 एपिसोड्स करने हैं। चलिए तो आगे चलते हैं। तो यार ये तो आपको पता ही है कि यार देखो 10 तारीख का हमारा बैच था, आज यानी कि 12 तारीख को उसमें एडमिशन लेने की लास्ट डेट है। आमतौर पे StudyIQ IAS Hindi करीब 7 दिन का ग्रेस पीरियड दिया करता है, इस बार केवल 2 दिन का ग्रेस पीरियड दे रहा है। यानी कि 10 तारीख से बैच शुरू हुआ था सुबह 8 बजे से, तो आज का दिन जो है, आज सुबह 8 बजे क्लास हो गई है, तो अभी इंट्रो क्लासेस ही चल रही हैं, लेकिन आज रात के बाद आप इसमें एडमिशन नहीं ले पाएंगे। तो आप में से जो लोग अभी किसी प्रकार का वेट कर रहे हैं, विचार कर रहे हैं, वो विचार करने का समय निकल रहा है, क्योंकि आज ये बैच आपका बंद हो रहा है। मैं कई बार कह चुका हूं, मॉर्निंग बैचेस मेरे को हमेशा बेहतर लगते हैं, क्योंकि मॉर्निंग बैचेस में आपका दिन काफी बच जाता है। तो आज जो है 12 तारीख बेटा इसका लास्ट डेट है, तो आप अगर अभी तक नहीं जुड़े हैं तो तुरंत आप एजे लाइव कोड लगाइए, 29,999 में जुड़िए। P2I बैच है, प्रारंभिक परीक्षा से लेके इंटरव्यू तक पूरी तैयारी आपको कराएगा। आपकी प्रीलिम्स की, मेंस की, मेंस की तैयारी रेसिडेंशियल होगी, आपको दिल्ली बुलाया जाएगा बिना किसी अतिरिक्त खर्चे के, आपका रहना खाना सब कुछ पूरा खर्चा कंपनी बेयर करेगी।
और इन आपको ये पूरा पूरा आपको आपसे एक पैसा भी अतिरिक्त नहीं लिया जाएगा। आपकी पूरी मेंस की तैयारी होगी, आपकी प्रीलिम्स की test series, answer writing, essay, mains की टेस्ट सीरीज, इंटरव्यू की पूरी प्रिपरेशन, डीएएफ का एनालिसिस, मॉक इंटरव्यू, सब कुछ सब कुछ इसमें सम्मिलित होगा। तो आपको उनतीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए पे करने हैं एजे लाइव कोड अगर आप लगाते हैं। याद रखिएगा, मैंने बहुत सारे बच्चे देखे हैं जो बिना कोड के ले रहे हैं या जो ऐप पे कोड डिफॉल्ट पड़े हुए हैं, लाइव और ये सब इंडिया ये सब कोड लगा रहे हैं, उनसे इकतीस नौ सौ निन्यानवे का मिल रहा है। एजे लाइव कोड लगाएंगे तो उनतीस नौ सौ निन्यानवे का मिलेगा। आज लास्ट डेट है, ये याद रखिएगा, ठीक है। फिर आपको अगले बैच का इंतजार करना पड़ेगा। और ये तो ठीक है, ऑप्शनल तो आपको पता ही है, कई बार बता चुका हूं। मेरे साथ आपको जुड़ना है, आपको इस क्लास की प्रेजेंटेशन वगैरह चाहिए तो आपको atuljain UPSC गाइडेंस टेलीग्राम पे मिलेगी। अतुल अंडरस्कोर UPSC मेरा इंस्टाग्राम है, Atul dot Jain at the rate study I Q dot com मेरा ईमेल आईडी है, और स्टडी आई क्यू डॉट कॉम हमारे संस्थान की वेबसाइट है जहां पे जाके आप विस्तृत वृहद जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। चलिए अब शुरू करते हैं आज की चर्चा। आपको मैंने बताया ही था कि यार ये जो दो क्लासेस थी, निन्यानवेवीं और सौवीं क्लास, इनकी प्रेजेंटेशन हम जो है एक साथ ही बना के आपको मैं दूंगा। हो सकता है एक आध क्लास के और ऐड करूं ताकि एक बल्कि प्रेजेंटेशन आपको मिल जाए एक टॉपिक के काफी भाग को कवर करते हुए। चलिए, तो अब तक हमने, आज हम क्या बात करेंगे, आज हम बात करेंगे मूल्यवर्धित कर की। तो यार अब तक हमने क्या देखा था, अभी हमने जो देखा था पिछली क्लास में कि यार कि एक अच्छी कर प्रणाली के क्या सिम्टम होने चाहिए, एक अच्छी कर प्रणाली क्या होनी चाहिए, इस बात को हमने समझने की कोशिश की थी कि वो न्याय संगत होनी चाहिए, दक्ष होनी चाहिए, प्रशासनिक तौर पे सरल होनी चाहिए, लचीली होनी चाहिए, पारदर्शी होनी चाहिए, हम समझ चुके हैं। अब आज बात करेंगे एक टैक्सेशन प्रणाली की जिसको हम कहते हैं मूल्यवर्धित कर, या फिर अंग्रेजी में इसे कहा जाता है value added tax, जिसको हम जनरली कहते हैं वैट, value added tax यानी कि वैट। तो वैट की प्रणाली हम लोगों ने अपने जीवन काल में देखी है आते हुए, हम लोगों ने इसको इंट्रोड्यूस होते हुए देखा है कि भाई वैट देश में लगना शुरू हो गया, ये हमने एक प्रक्रिया शुरू होते हुए देखी है। और अक्सर हमको ऐसा लगता था कि वैट की जो प्रणाली है ये एक अलग टैक्स है। जब वैट पहले कहते थे अरे अब तो एक नया वैट लागू हो गया है, वैट लग गया इस पर, तो ऐसा हम कहते थे ना। अब तो खैर जीएसटी आ गया है हर जगह, तो आप में से कई लोग भूल चुके होंगे कि वैट नाम की भी एक चिड़िया थी, वैट नाम का भी एक पक्षी था जो एक जमाने में आया था हमारी कर प्रणाली में। लेकिन उस समय यह कहा जाता था कि वैट लग गया, सरकार ने हर चीज पे तो वैट लगा दिया है। जैसे आजकल हम जीएसटी को लेकर सरकार को कोसते हैं कि अरे यार कितना तो जीएसटी ले लेते हैं ये लोग, है ना, वैसे उस समय वैट को लेकर कोसते थे। लेकिन हैरानी की बात यह है कि वैट कोई बेटा अलग टैक्स था ही नहीं।
वैट को लेकर क्योंकि नाम अलग था, चर्चा बहुत ज्यादा की जा रही थी, इसलिए लोग इसके बारे में ऐसे कहते थे, लेकिन वास्तविकता में वैट जो है, वैट कोई अलग कर वास्तविकता में था ही नहीं। वैट जो है वो सेम ही टैक्स था। आपके यहां वैट जो होता है, वैट एकदम सेम टैक्स था। तो वैट का मतलब क्या है? वैट जो है कोई अलग टैक्स नहीं होता, वैट एक टैक्स लगाने की प्रणाली होती है, वैट एक कर प्रणाली है जिसमें आप क्या करते हो, वैल्यू एडिशन के हर स्टेप पे टैक्स लगाते हो। मैं समझा दूंगा, चिंता मत करना, ऐसा मत सोचना कि ये क्या बड़े-बड़े शब्द बोले जा रहे हैं, आप इनकी चिंता बिल्कुल मत कीजिएगा, ठीक है। तो यानी कि आप जहां जहां मूल्यवर्धन कर रहे हो, मूल्यवर्धन के हर चरण पर आप टैक्स लगा रहे हो। इसको मैं एक बार समझाता हूं। आपको यह पता है, यह मैं आपको पहले भी कई बार बता चुका हूं कि यार आप देखिए, जब भी जब भी आप आ, कोई चीज का उत्पादन करते हो, ऐसा तो होता नहीं है कि उस चीज का उत्पादन जो है आप स्क्रैच से एकदम अपने घर पे ही कर दो, ऐसा तो नहीं होता। कोई भी चीज अगर है तो उसका उत्पादन क्या होता है, कई चरणों में होता है। आपको वो एग्जाम्पल भी याद होगा, मैं, मैं एक बार दोबारा देना ही पड़ेगा मेरे को इस क्लास के लिए। तो भाई एक बार हम नोट खोल लेते हैं और वहां पे इसको ठीक से समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है। तो भाई आप जैसे मान लीजिए एक क्लासिक एग्जाम्पल जो मैं हमेशा देता हूं वो होता है, मान लीजिए एक व्यक्ति ने गेहूं उत्पादित किया जो कि पचास रुपए का था। भाई किसान है, उसके पास खेत था, उसने खेत में बीज डाला। हम सिंप्लिसिटी के लिए ऐसा मान लेते हैं कि यार गेहूं उगाने में उसकी कोई लागत नहीं लगी, उसके घर पे ही बीज पड़े थे, घर पे ही खाद पड़ी थी, उसने कोई खर्चा नहीं किया, है ना, अपनी कैलकुलेशन की सिंप्लिसिटी के लिए, कैलकुलेशन की सरलता के लिए। तो उसने बीज डाले, गेहूं उगा दिया, ठीक है। अब उसने पचास रुपए के गेहूं का उत्पादन किया। अब इसके बाद क्या हुआ, ये सारा का सारा गेहूं उसने क्या किया, उसने बेचा एक चक्की वाले को जिसने उसका आटा बनाया। अब आटे की कीमत मान लीजिए सौ रुपए हो गई। भाई गेहूं से महंगा आता है ना आटा, अगर गेहूं मान लो दस रुपए किलो है तो आटा पच्चीस रुपए किलो होता है। ऐसा होता है कि नहीं होता? बाजार में आप लोग खरीदते होंगे सामान तो आपको जानकारी होगी, क्योंकि भाई आपने एक स्टेप किया, एक प्रोसेसिंग करी, तो जितने रुपए किलो गेहूं आता है उससे ज्यादा रुपए किलो आटा आता है। तो भाई इस आटे वाले ने पचास रुपए का गेहूं खरीदा और उससे इसने सौ रुपए का आटा आटा बना दिया। सही बात है। अब इस आटे वाले ने किसे क्या किया, मान लीजिए एक ब्रेड बनाने वाला व्यक्ति है, एक आदमी है जो ब्रेड बनाता है, उसने ये सौ रुपए का आटा खरीद के मान लो तीन सौ रुपए की ब्रेड बना दी।
भाई होता है कि नहीं? उसने आटा खरीदा, आटा खरीद के उसने उस पर जो भी प्रोसेसिंग होती है, जो भी उसका औद्योगिक काम धंधा है वो करके उसने तीन सौ रुपए की ब्रेड बना दी। सही बात है कि नहीं है? अब इस तीन सौ रुपए की ब्रेड को हम मान लेते हैं केक वाले ने खरीद लिया और उसने इस पूरी ब्रेड का केक बना दिया। मुझे नहीं पता ब्रेड से केक बनता है कि नहीं बनता, लेकिन मान लो बनता है यार, होता होगा कोई केक। तो मान लो उसने इससे आठ सौ रुपए का केक बना दिया। ठीक है, ये एक आपके उत्पादन की श्रृंखला समझ में आ रही है कि नहीं? पहले ये बना, फिर ये बना, फिर ये बना और फिर ये बना। ये हो गई उत्पादन की श्रृंखला। बात समझ में आई कि नहीं आई? आ गई। अब इस बात को समझो कि वास्तविकता में क्या ये चारों उत्पाद अलग-अलग हैं? एक बार ये समझने की कोशिश करो, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आराम से समझाऊंगा, स्लो समझाऊंगा, लेकिन समझना बहुत जरूरी है, क्योंकि सारा टैक्सेशन, सारा वैल्यू एडेड जो है यहीं से समझ में आ जाएगा। अगर आप देखो तो आप एक बात बताओ, अगर आपके पास केक है तो क्या आपके पास गेहूं भी होगा? अरे नहीं होगा ना, गेहूं तो केक में चला गया कि नहीं चला गया सारा? भाई गेहूं से तुमने आटा बनाया तो गेहूं तो सारा गायब हो गया ना, तभी तो आटा बना। और आटा जो है वो सारा का सारा जब गायब हो गया तब ब्रेड बनी, ब्रेड जब सारी गायब हो गई तब जाके केक बना। तो अगर तुम्हारे पास केक है बेटा तो पीछे के तो सारे आइटम गायब हो गए ना, पीछे की तो सारी चीजें जो है वो इसमें सबज्यूम हो गई, इसमें अंतर्निहित हो गई कि नहीं हो गई। अब मान लीजिए इस, इस पॉइंट को याद रखो कि सारी चीजें जो है वो आपके केक में अंतर्निहित हो गई, आपके केक में सब कुछ सम्मिलित है। ठीक है, अब एक बार यह सोच के देखिए, मान लीजिए सरकार यह कहती है एग्जाम्पल के लिए कि हर चीज में हम दस परसेंट उत्पादन शुल्क लगाएंगे, आप जिस भी चीज का उत्पादन करोगे उस पे हम दस परसेंट एक्साइज ड्यूटी लगाएंगे, इसको एक्साइज ड्यूटी कहते हैं, उत्पाद कर। ठीक है, हम दस परसेंट उत्पाद कर लगाएंगे भाई हर चीज पे, आप जो भी उत्पादन करो। और अभी के लिए ऐसा मान लेते हैं कि सरकार कृषि पे भी लगाती है, वरना आप में से कोई उठ के बोलेगा सर कृषि पे तो टैक्स नहीं होता। बेटा एग्जाम्पल, उदाहरण के लिए समझा रहा हूं, ठीक है, ऐसे तो सारा गेहूं का आटा भी नहीं बनता, लेकिन एग्जाम्पल भी तो है, एग्जाम्पल भी तो समझने वाली चीज होती है ना, समझने के लिए हमको उदाहरण लेने पड़ते हैं। तो उदाहरण लेते हैं कि सरकार हर चीज पे दस परसेंट टैक्स लगाती है। ठीक है, तो सरकार ने गेहूं वाले पे कितना टैक्स लगाया, दस परसेंट तो कैलकुलेट कर ही लोगे ना आसानी से। पचास रुपए का दस परसेंट पांच रुपए, सौ रुपए का दस परसेंट दस रुपए, तीन सौ रुपए का दस परसेंट तीस रुपए और आठ सौ रुपए का दस परसेंट अस्सी रुपए। ठीक है भाई, ये क्लियर हुआ, यहां तक क्लियर हुआ, कोई दिक्कत नहीं है, इतना टैक्स लगा। अब आप एक चीज बताइए, ये जो गेहूं का उत्पादक है, इसका गेहूं तो है पचास रुपए का, पर पांच रुपए ये टैक्स भी तो दे रहा है।
पांच रुपए ये टैक्स भी तो दे रहा है। तो आगे जाके जब ये अपना गेहूं आटे वाले को बेचेगा तो क्या ये पचास का ही बेचेगा? ये पचपन का बेचेगा कि नहीं बेचेगा, ये बताओ। मतलब ये पांच रुपए जो है ये अप्रत्यक्ष कर है कि नहीं है? ये बात सही है कि नहीं है? तो ये आपका अप्रत्यक्ष कर है, ये आपके मूल्य को बढ़ाएगा। आटे वाले को वास्तविकता में ये पचपन रुपए का पड़ेगा ये गेहूं। ऐसे ही आटे वाला दस रुपए टैक्स दे रहा है, ये आगे वाले से वसूलेगा। ये ब्रेड वाला भी तीस रुपए टैक्स दे रहा है, ये आगे वाले से वसूलेगा। तो कुल मिला के आपकी अर्थव्यवस्था में उत्पादन कितना हुआ? आपको जीडीपी पढ़ाया था, आपको याद होगा। आपकी अर्थव्यवस्था में उत्पादन कितना हुआ? भाई आपकी अर्थव्यवस्था में उत्पादन तो बस यही रह गया ना, क्योंकि पीछे वाले तो सारे इसमें लग गए ना। ये आपको पहले भी पढ़ाया था कि केक की कीमत में इन सबकी कीमत अंतर्निहित है कि नहीं है। तो अक्सर हम अब जब केक वाले से आप बोलते हो कि अरे यार इतना महंगा क्यों दे रहे हो, तो आपसे कहता है कि नहीं कहता, अरे सर इतने की तो मेरी लागत है। ये कहता है कि नहीं कहता है? लागत क्या है? कहता है सर पीछे से जो मैंने सामान खरीदा उसकी इतनी कीमत है। तो ऐसा थोड़ा ना है कि वो आपसे केवल केक की कीमत ले रहा है। आपने जब केक लिया तो वो केक की कीमत थोड़ा ना ले रहा है आपसे केवल कि वो कि भाई ये मेरा श्रम है उसकी कीमत नहीं ले रहा, जो उसमें उसने पीछे से खरीद के उत्पाद भी डाले हैं उनकी कीमत भी अंतर्निहित है या नहीं है, ये बताओ। एक कार के एग्जाम्पल से और समझ में आएगा। एक कार वाला है, मान लो ह्युंडई है, ह्युंडई कार, कार बनाता है, ह्युंडई टायर तो खुद नहीं बनाता, टायर मान लो वो एमआरएफ से खरीदता है, ठीक है। तो ह्युंडई वाला ऐसा, आपने गाड़ी खरीदी ह्युंडई की और वो गाड़ी भाई मान लो पंद्रह लाख रुपए की, आपने क्रेटा खरीदी पंद्रह लाख रुपए की, तो ह्युंडई वाला आपसे ये थोड़ा ना कहता है कि सर पंद्रह लाख की मेरी कार है, टायर के पैसे आपको अलग से देने हैं, ऐसा कहता है क्या? अरे भाई अंतर्निहित ही है ना कि टायर भी उसने कहीं से खरीद के लगाए हैं, किसी ने टायर का उत्पादन किया होगा, टायर उत्पादित करने वाला हो सकता है रबर खुद बनाता हो, अंदर का लोहा खुद ना बनाता हो, लोहे के लिए वो किसी और से लेता होगा। तो कोई भी मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस जो होता है उसमें उसके पीछे के चरण जो होते हैं वो तो अंतर्निहित होते हैं, लेकिन आखिरी उत्पाद आप किसको मानोगे? आप एक कार को ही मानोगे ना। आप तो कार खरीदते हो कि यार ये कार है, मुझे पूरी कार चाहिए, ऐसा नहीं कि पहियों के बिना कार चाहिए, पहिया अलग से लूंगा, ऐसा नहीं होता। मुझे पूरी कार चाहिए और पूरी कार पंद्रह लाख की चाहिए। बात सही है कि नहीं? आप तो पूरी कार की डील करते हो। तो ऐसे ही आप जब केक खरीदोगे तो आप तो पूरे केक की बात करोगे। तो आपकी अर्थव्यवस्था में कुल उत्पादन जो हुआ है, कुल उत्पाद जो आया है वो आया है आठ सौ रुपए का। लेकिन वास्तव, और आपकी सरकारी नीति क्या है कि आप कितना उत्पाद कर लगाते हो? आपकी सरकारी नीति है कि आप दस परसेंट उत्पाद कर लगाते हो। इस एग्जाम्पल में, ये जो मैंने एग्जाम्पल लिया है, इसमें सरकार ने क्या कहा है कि भाई हम दस परसेंट उत्पाद कर लेंगे, लेकिन वास्तविकता में कितना टैक्स लगा? एक बार जरा टैक्स जोड़ के देखें। अस्सी रुपए तो केक वाले ने दिया, तीस रुपए ब्रेड वाले ने दिया था, दस रुपए आटे वाले ने दिए थे, पांच रुपए गेहूं वाले ने दिए थे, तो एक सौ पच्चीस रुपए टैक्स लगा कि नहीं लगा?
क्योंकि ये सारे के सारे क्या हैं भाई, ये सारे के सारे अप्रत्यक्ष कर हैं, तो ये सारे के सारे वसूले आपसे ही जाएंगे, ये कोई और नहीं देने वाला है, ये सारे के सारे टैक्स आपसे ही वसूले जाएंगे। हर व्यक्ति अपने अपने स्टेप पे दाम बढ़ाता जाएगा और बढ़ाते बढ़ाते ये सारे टैक्स आपसे वसूले जाएंगे। तो वास्तविकता में जो टैक्स 80 रुपए होना था, क्योंकि 800 रुपए का उत्पाद है, तो 10% के हिसाब से इस पर 80 रुपए टैक्स होना चाहिए। जहां पे सरकारी नीति के हिसाब से 80 रुपए टैक्स होना चाहिए था, वहां पर आप कितना टैक्स दे रहे हो, 125 रुपए। इसी को, इसी को हम क्या कहते हैं, इसको हम कहते हैं कैस्केडिंग टैक्स। इस चीज को कहा जाता है कैस्केडिंग टैक्स, जहां पर क्या होता है कि आपने चरण वन में जो उत्पादन किया उस पर आपका टैक्स लगा। अब ये चरण वन का उत्पाद जो है ये तो आपके चरण टू का कच्चा माल है ना, तो चरण टू के उत्पाद पे आपने फिर टैक्स लगाया, समझ रहे हो कि नहीं? तो आपके चरण टू के उत्पाद की जो कीमत है उसमें यह वाला टैक्स भी तो इंक्लूडेड है। तो आप क्या कर रहे हो, एक ही चीज पे बार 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 टैक्स लगाते जा रहे हो। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है कि आपने क्या किया कि भाई ये जो 50 रुपए थे गेहूं के, ये 50 रुपए पे आपने 5 रुपए टैक्स तो यहां लगा दिया, सही बात है, पर भाई गेहूं के 50 रुपए इसमें भी तो हैं, गेहूं के 50 रुपए इसमें भी तो हैं, इसमें भी तो हैं। आपने हर बार गेहूं के 50 रुपए पे टैक्स लगाया कि नहीं लगाया? बात सही है कि नहीं है? क्योंकि भाई इसने जब 800 रुपए कीमत तय करी तो इसने गेहूं के 50 रुपए भी तो काउंट किए होंगे कि यार मेरे को उत्पाद जो है पीछे से इतने के मिल रहे हैं, इतना तो मेरी लागत है, उससे ऊपर मैं कुछ कमा के बेचूंगा। तो आपने क्या किया, गेहूं के 50 रुपए पे आपने बार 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 टैक्स लगाया। ऐसे ही आटे के जो 100 रुपए हैं उस पर आपने यहां तो टैक्स लगा दिया, पर आपने आटे के 100 रुपए यहां भी तो हैं, आटे के 100 रुपए यहां भी तो हैं, आपने उस पर भी कई बार टैक्स लगाया। तो आप क्या हो रहा है, एक ही उत्पादन पे बार बार कराधान कर रहे हो, बार बार टैक्सेशन कर रहे हो। तो इसको हम कहते हैं कैस्केडिंग टैक्स। समझ में आया कि भाई एक ही जो है बार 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 आप उत्पाद पे टैक्स लगाते जा रहे हो, लगाते जा रहे हो, और इसके कारण क्या होता है, जो प्रभावी कर होता है, जो इफेक्टिव टैक्स होता है, वो क्या होता है, जितना सरकार वास्तविकता में टैक्स लगाती है उससे कहीं ज्यादा हो जाता है। सरकार ने वास्तविकता में कहा था हम 10% टैक्स लगाएंगे, लेकिन आपको मैंने अभी यहां सिद्ध करके दिखाया ना, इतना सा सिंपल सा 4 स्टेप का बस एक था, जबकि वास्तविकता में तो बीसियों स्टेप होते होंगे। भाई एक गाड़ी बनती है तो पचासियों स्टेप होते होंगे ना गाड़ी बनने के। तो यहां तो मैंने आपको सिंपल सा 4 स्टेप का प्रॉब्लम दिखाया, उसी में आपने देखा कि भाई 800 रुपए की चीज पे 125 रुपए टैक्स लग रहा है, करीब साढ़े पंद्रह सोलह परसेंट टैक्स लग रहा है, जबकि लगना कितना चाहिए था 10 परसेंट। तो टैक्स जो है, क्योंकि कैस्केडिंग इफेक्ट इसको हम बोलते हैं कि आपने एक चीज पे इस 50 रुपए पे चार बार टैक्स लगाया, इस 100 रुपए पे तीन बार टैक्स लगाया, इस 300 रुपए पे दो बार टैक्स लगाया, तो ये अतिरिक्त टैक्स जो आप लगा रहे हो बार बार, इसका एक कैस्केडिंग इफेक्ट होता है। ठीक है, ये क्लियर हुआ। इसका जो है ये एक ही बार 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 ये जो है आ, हाँ, तो ये जो है ये एक आ, ये एक टैक्सेशन जो है आपका इस प्रकार से चलता जाएगा। चलिए, तो ये क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? तो ये होता था आपका ट्रेडिशनल टैक्सेशन सिस्टम, जहां पर आप एक जनरल एक्साइज टाइप की चीजें जो हैं लगा सकते हैं। ठीक है, ये क्लियर हो गया। ये हो गया आपका ट्रेडिशनल कर सिस्टम, आपका ट्रेडिशनल टैक्सेशन सिस्टम आपका ये हो गया। अब आपका इससे निपटने के लिए आप क्या करते हो, आप लाते हो वैट व्यवस्था, आप लाते हो मूल्य वर्धित कर। तो मूल्य वर्धित कर में आप क्या करते हो, आप हर चरण पे कितना मूल्य वर्धन हुआ यह स्थापित करने की कोशिश करते हो। तो एक काम करते हैं, हम एक छोटी सी तालिका बना लेते हैं, उत्पाद, कीमत और मूल्यवर्धन। ठीक है, तो हम मानते हैं कि भाई पहला उत्पाद था गेहूं, गेहूं की कीमत कितनी थी 50 रुपए, और गेहूं की शुरुआत में जो हमने 50 ही ली थी ना गेहूं की, एक बार देख लेते हैं, हाँ 50, 100, 300, 800। चलिए, तो गेहूं की कीमत थी 50 रुपए। अब उसने शुरुआत कितने मूल्य से की थी, जीरो रुपए के मूल्य से की थी कि यार उसके पास कुछ भी नहीं था, उसने शून्य रुपए से शुरुआत की थी। तो गेहूं के मामले में सब कुछ मूल्यवर्धन हो गया, सारा का सारा 50 रुपए, मतलब उसके पास इनिशियल जो संपत्ति थी वो शून्य रुपए की थी, उसको उसने परिवर्तित करके 50 रुपए की संपत्ति में 50 रुपए के उत्पाद में कन्वर्ट कर दिया। तो यह आपका कहलाया 50 रुपए का मूल्यवर्धन कि भाई उसने शुरू जब किया था तो कुछ भी नहीं था उसके पास, अब उसके पास 50 रुपए का माल है, तो उसका मूल्यवर्धन कितना हो गया, 50 रुपए हो गया। ये एकदम क्लियर है, इसमें कोई डाउट नहीं। अब दूसरे आदमी के पास हम जाएं तो दूसरे आदमी ने क्या बनाया, आटा। आटे की कीमत कितनी है, 100 रुपए। अब 50 रुपए का उसने गेहूं लिया और उस पर आटा बनाया 100 रुपए का, तो उसने मूल्य कितना बढ़ाया, कितना वैल्यू ऐड किया, 50 रुपए ऐड किया कि नहीं किया? भाई 50 रुपए का सामान लेकर उसने 100 रुपए का बना दिया, तो उसने कीमत कितनी बढ़ाई, मूल्यवर्धन कितना किया, 50 रुपए किया यहां पर भी। ठीक है, आटे के बाद अब आते हैं हम ब्रेड पर।
ब्रेड वाले व्यक्ति ने क्या किया, सौ रुपए का सामान लिया, सौ रुपए की ब्रेड ली और उसको तीन सौ रुपए का बना दिया। सही बात है कि नहीं? सौ रुपए की ब्रेड ली और उसको तीन सौ रुपए का बना दिया। तो बेटा इसमें क्या होता है कि अब इसने कितना मूल्यवर्धन किया, सौ रुपए की ब्रेड ली, तीन सौ का बना दिया, इसने दो सौ रुपए का मूल्यवर्धन किया। ठीक है, अब आखिरी व्यक्ति जो है जो केक बनाता है, केक वाले व्यक्ति ने तीन सौ रुपए का सामान लिया और आठ सौ रुपए का केक बना दिया। इसने कितना मूल्यवर्धन किया, पांच सौ रुपए मूल्यवर्धन किया। यह क्लियर हुआ कि नहीं हुआ कि आपने जितने के उत्पाद से शुरुआत की थी उसको आपने कितने का बना दिया, उसका जो अंतर है उसको हम कहते हैं मूल्यवर्धन। अब बेटा वैट सिस्टम क्या होता है कि हर व्यक्ति को जो टैक्स देना पड़ता है, टैक्स उसी अमाउंट पर देना पड़ता है जितना वो मूल्यवर्धन कर रहा है। यानी कि गेहूं के उत्पादक को जो ड्यूटी देनी पड़ रही थी, जो एक जो कर देना पड़ रहा था, वो मूल्यवर्धन पे देना पड़ेगा। इसका तो मूल्यवर्धन पचास ही रुपए है। तो मान लेते हैं अगर हम दस परसेंट टैक्स है, ठीक है, अगर हम दस परसेंट की दर से हम टैक्स मान लें, तो अब एक बार कर जोड़ के देखें तो गेहूं वाले ने पचास रुपए का मूल्यवर्धन किया, इस पर पांच रुपए टैक्स लगा। ठीक है, आटे वाले ने उत्पाद भले ही सौ रुपए का किया हो, लेकिन मूल्यवर्धन इसका पचास ही रुपए है, है ना। तो जितना इसने मूल्यवर्धन किया उतना यह टैक्स देगा, पांच रुपए, उसका दस परसेंट ये टैक्स देगा। ठीक है, ब्रेड वाले ने भले ही उत्पादन तीन सौ रुपए का किया हो, लेकिन मूल्यवर्धन दो सौ रुपए का किया है, और दो सौ रुपए का किया है तो यह भी अब दस परसेंट यानी कि बीस रुपए टैक्स देगा। ऐसे ही केक वाले ने उत्पादन भले ही आठ सौ रुपए का किया हो, लेकिन मूल्यवर्धन बस पांच सौ रुपए का किया है, तो यह पचास रुपए टैक्स देगा। अब इसको एक बार जोड़ के देखें, आखिरी उत्पाद में कितना टैक्स दिया, पचास और बीस, सत्तर और दस, अस्सी रुपए। यानी कि जैसा सरकार कहती है कि भैया दस परसेंट ड्यूटी होनी चाहिए, तो वो दस परसेंट ही ड्यूटी आपसे यहां ली जा रही है, दस परसेंट ही टैक्स यहां से लिया जा रहा है। यह होता है आपका मूल्यवर्धन कर। यह समझ में आया या नहीं आया? तो वैट प्रणाली जो है, जब यह आई थी तो इसका बड़ा विरोध किया गया था। यह कहा गया था कि भाई सरकार तो लूट रही है और व्यापारियों पे अत्याचार हो रहा है और ये हो रहा है, या सब कुछ महंगा हो जाएगा, चीजों के दाम बढ़ जाएंगे।
लेकिन वास्तविकता में वैट प्रणाली जो है वो एक ऐसी प्रणाली है जो कि किसी भी इकोसिस्टम में करों की संख्या को, करों की मात्रा को घटाती है, बढ़ाती नहीं है। वैट जो है, जो कर टोटल आप पर जितना लगता है उस कर को घटाती है। यह हो गई आपकी वैट की प्रणाली। यह क्लियर हुआ आपको? यह है वैल्यू एडेड सिस्टम। मैं एक बार आग्रह करूंगा कि अगर इसमें थोड़ा भी डाउट रह गया या ना भी रहा हो तो ये वाला पार्ट जो पिछले 10-15 मिनट इस लेक्चर के हैं उनको एक बार जरूर दोबारा देख लीजिएगा और ये टेबल खुद से बना के देखिएगा तो आपको ज्यादा मजा आएगा। ठीक है, ठीक है। अब एक बार फटाफट से अपने स्लाइड शो पे चलते हैं, दोबारा हम इस नोट पे आएंगे, लेकिन एक बार अपने स्लाइड शो पे चलते हैं, दोबारा हम इस, इस पर आएंगे। ठीक है, तो भाई इसमें क्या होता है जल्दी से एक बार इसको देख लेते हैं, दोबारा जाएंगे उस, उस हम नोट पर अपने। तो यार ये क्या करता है, जैसा आपको मैंने बताया, कर जो है उत्पादन के हर चरण के मूल्यवर्धन पर लगता है। ठीक है, उत्पादन की कुल वैल्यू पर नहीं लग रहा, उत्पादन का मूल्यवर्धन जितना हो रहा है उस पर कर लगेगा। और यह बहुबिंदु कर है कि भाई एक पहले आदमी ने क्या बनाया था, गेहूं बनाया था, दूसरे ने आटा बनाया था, तीसरे ने ब्रेड बनाया था, चौथे ने केक बनाया था, सब पर टैक्स लग रहा है, बहुबिंदु। यानी कि एक उत्पाद जो केक बन के आया उसका टैक्स केवल केक वाले ने नहीं दिया, उसका टैक्स कई सारे लोगों ने दिया, तो बहुबिंदु कर है। और यह क्या करता है, क्रमपाती प्रभाव को समाप्त करता है। क्रमपाती प्रभाव आपको मैं बता चुका ऑलरेडी, एक जो कैस्केडिंग इफेक्ट होता है कि एक ही चीज पर टैक्स लगे ही जा रहा है, लगे ही जा रहा है, लगे ही जा रहा है, बार बार लगे जा रहा है, जिसके कारण जो प्रभावी कर होता है, इफेक्टिव टैक्स रेट होता है, वो बहुत ज्यादा बढ़ जाता है, उसको ये घटाने का काम करता है, आपके क्रमपाती जो कर है उसको कम करता है। ठीक है, तो यह आपके कैस्केडिंग टैक्स को समाप्त करता है, यह आपके मूल्य वर्धित कर का प्रमुख बिंदु है। ठीक है, ये क्लियर हुआ, इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए अब तक। चलिए अब आते हैं यार इसमें, इसके लाभ क्या हैं। पहली चीज तो यार ये कर चोरी को रोकता है। दूसरा, करों में समता लाता है कि भाई कर जो है, आपको मैंने क्या बताया था, पारदर्शिता होनी चाहिए। अभी चोरी वाली पॉइंट आपको बताऊंगा। आ, करों में समता लाता है, करों में एक समानता लाता है कि यार एक जैसे ही कर लगेंगे, बहुत ज्यादा टैक्स नहीं हो जाएगा, क्योंकि अगर मान लीजिए किसी उत्पादन में बहुत ज्यादा चरण है तो हर चरण पे टैक्स लगते लगते बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा। तो ये एक विषमता जो करों की थी उस विषमता को समाप्त करता है। ठीक है, करों के प्रशासन को सुगम बनाता है कि भाई बहुत सीधी सीधी चीज है, आप क्या कर रहे हो, सिंपली हर स्टेप पर व्यक्ति से बोल रहे हो कि यार तूने जितने का मूल्यवर्धन किया उसका एक फिक्स प्राइस मेरे को दे दे। बहुत ज्यादा टैक्स का प्रभाव नहीं पड़ता, तो जो उपभोक्ता भी है वो भी कर देने में इंटरेस्ट लगता है, रुचि रखता है। अब इंपॉर्टेंट चीज यार ये है कि ये टैक्स चोरी को रोकता कैसे है। ये एक बात मेरे को आपको और बतानी है बस उसी नोट पे जाके, कि ये जो है हां, ये टैक्स चोरी को कैसे रोक लेता है कि इसका टैक्स की चोरी से क्या संबंध है। अब एक बार के लिए सोच के देखिए कि यह टैक्स लगता कैसे है। मान लीजिए मैं एक उत्पादक हूं, मैं ब्रेड बनाता हूं, मैं ये आदमी हूं जो भाई तीन सौ रुपए की ब्रेड बनाता हूं, लेकिन मैं सौ रुपए का आटा किसी व्यक्ति से खरीदता हूं, किसी एक दूसरे व्यापार से मैं सौ रुपए का आटा खरीद के तीन सौ रुपए की ब्रेड बनाता हूं, मैं ये वाला व्यक्ति हूं। अब मैं मैंने तीन सौ रुपए की ब्रेड बनाई, सरकार ने मेरे से टैक्स मांगा, सरकार ने मेरे से कहा कि भाई atuljain, तुमने जो तीन सौ रुपए की ब्रेड बनाई है इस पे दस परसेंट टैक्स दो। मैंने कहा रुकिए भाई सरकार, भाई ऐसा मत करो, तीन सौ रुपए की ब्रेड मैंने बनाई है, बिल्कुल सही बात है, लेकिन मेरा मूल्यवर्धन केवल दो सौ रुपए है, सौ रुपए का तो मैंने पीछे ये आटे वाले भाई साहब से आटा खरीदा था, मैं ये कहूंगा उनसे। तो सरकार कहेगी कोई बात नहीं, ठीक है, हम मानते हैं आपने ऐसा किया होगा, बस आप ये करो कि आटे वाले ने अपने सौ रुपए पे टैक्स दिया होगा ना, जब इस आटे वाले ने सौ रुपए का आटा बनाया होगा तब इसने भी तो टैक्स दिया होगा, तो इस आटे वाले से आप जो इसने दस रुपए टैक्स दिया टोटल, आप या फिर अब तक जो रसीद जमा हुई है दस रुपए टैक्स की, वो रसीद आप लाके हमको दो, तो हम क्या करेंगे, आपके तीन सौ रुपए में से हम वो वाला पैसा घटा देंगे, आपका जो टोटल टैक्स बनता है। आप समझ रहे हो इसका असेसमेंट कैसे होता है, मैं अगली स्लाइड पे समझाता हूं। मान लो मैं हूं ब्रेड वाला, मैं अगली स्लाइड पे समझाता हूं। मान लो मैं हूं ब्रेड वाला व्यक्ति, तो मेरा उत्पादन था तीन सौ रुपए का, सरकार ने कहा कि भाई तुम्हारा टैक्स बनता है तीस रुपए, सही बात है कि नहीं है? सरकार ने मेरे से यह कहा कि भैया तुम्हारा है जो उत्पाद है वो तीन सौ रुपए का है, तो तुम्हारा जो टैक्स बनता है वो तीस रुपए का बनता है, ठीक है, ये उन्होंने मुझसे कहा। मैंने कहा यार ये तो बात सही नहीं है कि आपने तीस रुपए का मेरा टैक्स बनाया, लेकिन सौ रुपए का तो मेरे से पहले वाले चरण पर उत्पादन हो चुका है ना, तो गेहूं वाले ने कुछ टैक्स दिया होगा, आटे वाले ने कुछ टैक्स दिया होगा, तो भाई इन तीस रुपए में से, इस तीस इस तीन सौ रुपए में से सौ रुपए का उत्पादन तो वो लोग कर चुके हैं ना, तो सौ रुपए वर्थ का टैक्स उन्होंने दे दिया होगा, सौ रुपए पे जितना भी टैक्स बनता है वो उन्होंने दे दिया होगा, तो मैं तो उसके बाद का दूंगा ना, क्योंकि मेरा वैल्यू एडिशन ये है। सरकार कहती है बिल्कुल सही बात है, आप उसके बाद का ही दो, लेकिन आप जब अपना टैक्स प्रूफ डालोगे तो आप क्या करो, आप इनका नंबर डालो कि भाई इन्होंने जो टैक्स दिया है इस सौ रुपए पे आपका गेहूं वाला और आपका आटा वाला, इन लोगों ने जो टैक्स दिया है उसकी रसीद दिखाओ।
कि इन्होंने टैक्स दिया है तो हम मानेंगे कि इन्होंने टैक्स दिया है, वरना हम नहीं मानेंगे। तो अब मैं क्या करूंगा, मैं हूं ब्रेड वाला, मैं अपने आटे वाले को फोन करूंगा कि भैया तूने जो पीछे का टैक्स दिया है उसकी रसीद मेरे को भेज, उसका नंबर मेरे को भेज, मेरे को अपनी जो टैक्स फाइलिंग है उसमें डालना है उसका नंबर। अब मान लीजिए मेरा जो आटे वाला जो वेंडर था जिससे मैं आटा खरीदता था वो टैक्स की चोरी करता था। मान लीजिए वो एक ऐसा व्यापारी था, वो दिखाता था कि अरे कुछ भी उत्पादन नहीं हुआ, हम तो कुछ टैक्स देते ही नहीं। ऐसे लोग होते हैं। आपको मैंने कई बार कहानियां सुनाई हैं कि भाई बिजनेसमैन के बच्चे थे जो बहुत अमीर थे लेकिन जीरो टैक्स देते थे, उनकी परिवार की आय बहुत कम दिखा रखी थी। तो आटे वाले ने बोल दिया कि सर मैं तो टैक्स वैक्स देता ही नहीं सर, किस बात का टैक्स, क्या बात कर रहे हो, मैं तो टैक्स ही नहीं देता। आटे वाले ने यह बोल दिया। अब अगर आटे वाले ने बेटा मेरे को रसीद नहीं दी तो क्या होगा? सरकार यह कहेगी कि भैया नहीं, फिर तो ये 30 के 30 रुपए टैक्स तुम्हें ही देने पड़ेंगे ना। सरकार यह कहेगी कि भैया या तो आटे वाले की रसीद दिखा दो तो हम मान लेंगे कि भाई इसमें से 100 रुपए का टैक्स कोई दे चुका है। अगर वो रसीद नहीं है तो हम नहीं जानते पीछे का टैक्स किसने दिया है किसने नहीं दिया, तुम्हें तो पूरे 300 रुपए पर टैक्स देना पड़ेगा, 30 रुपए टैक्स देना पड़ेगा। तो अगर आटे वाला अपना टैक्स दे रहा होता तब मुझे, जो मैं ब्रेड वाला हूं, तो मुझे 20 रुपए टैक्स देना होता। लेकिन अगर आटे वाला अपना टैक्स नहीं देगा तो मुझे 30 रुपए टैक्स देना पड़ेगा। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड हो रहा है ना, ऐसा लग रहा है मेरे को। एक बार दोबारा बता देता हूं, ये आज की क्लास में यही समझना है बस, और कुछ नहीं समझना। चलिए दोबारा बताता हूं। मैंने बनाया ब्रेड, मेरे ब्रेड का जो मूल्य है वो है 300 रुपए। तो उत्पाद कर के हिसाब से सरकार ने कहा कि भैया आपको 30 रुपए टैक्स देना है, 10%, सीधी सीधी बात है। मैंने कहा कि नहीं नहीं सर, मेरा मूल्यवर्धन, यहां जाइए फिर से, मेरा मूल्यवर्धन जो है वो तो बस 200 रुपए है ना। मुझसे पहले वाले जो लोग हैं वो गेहूं वाला, आटे वाला, ये लोग मिला के 100 रुपए का मूल्यवर्धन कर चुके हैं और 5-5 रुपए के हिसाब से ये लोग 10 रुपए टैक्स दे चुके हैं पहले। तो मेरा मेरे से आप खाली मेरे मूल्यवर्धन पे टैक्स लो ना, इस 200 रुपए पे मेरे से खाली 20 रुपए टैक्स लो। मैंने सरकार से यह कहा, सरकार ने कहा बिल्कुल सही बात है आपकी, आपसे हम खाली आपके मूल्यवर्धन पे टैक्स लेंगे, लेकिन आप पहले ये जो इन दोनों ने जो अपने मूल्यवर्धन पे टैक्स दिया है उसका सबूत आप हमको दिखा दो कि इन्होंने टैक्स दिया है। अगर दिया है तो भाई आपके आपके टैक्स में से उसको हम माइनस कर देंगे। तो मैंने इस आटे वाले को बोला कि ला भाई, तूने कहां टैक्स दिया था उसका रसीद दिखा, जल्दी से मेरे को मेल कर, मैं अपने इनकम टैक्स, अपने जो ये वैट जहां मैं अपना फाइल कर रहा हूं वहां पे मैं इसको डाल दूंगा तो मेरा टैक्स बच जाएगा।
मेरा आटे वाला था टैक्स चोर, उसने बोल दिया कि नहीं सर मैं तो टैक्स वैक्स देता ही नहीं, किस बात का टैक्स, मैं तो सब जो कोई टैक्स नहीं देता मैं तो सरकार को। तो अब यार मुझे क्या दिक्कत है? मुझे दिक्कत यह होगी कि अगर इसने मुझे सबूत नहीं दिया तो मुझे तीस रुपए टैक्स देना पड़ेगा। अगर ये मुझे सबूत दे देता तो मेरा दस रुपए टैक्स कम हो जाता कि नहीं हो जाता, है कि नहीं? तो आप एक बात बताओ, क्या मैं अगली बार इसके साथ कोई व्यापार करूंगा? मैं आटा इससे खरीदूंगा ही नहीं कि अरे तेरे से आटा खरीदने के कारण मुझे एक्स्ट्रा टैक्स देना पड़ रहा है यार, तो मैं अगली बार आटा किसी ऐसे व्यापारी से खरीदूंगा जो कायदे से अपना टैक्स फाइल करता होगा। तो मैं इसको कहूंगा कि यार अगर तू मुझे रसीद नहीं देगा तो भैया जयराम जी की आज के बाद मैं तेरे साथ कोई व्यापार नहीं करूंगा। यह क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? अब यार मार्केट में धंधा सबको करना है, मार्केट में ऐसा तो कोई नहीं कह सकता कि हां जाओ मत करो। तो वो कहेगा अरे सर ऐसा मत करो, आप तो हमारे बड़े क्लाइंट हो, मैं टैक्स फाइल करना शुरू कर देता हूं। यानी कि जो व्यापारी वर्ग है उस पर सप्लाई चेन का जो आगे वाला चरण था, उत्पादन की जो श्रृंखला होती है उसका आगे वाला चरण जो था उसने पीछे वाले चरण पर दबाव डाला कि तू टैक्स दे, क्योंकि अगर तू टैक्स देगा तभी तो मुझे रसीद मिलेगी, और अगर मुझे रसीद मिलेगी तो उतने की मेरे को छूट मिलेगी। समझ में आया कि नहीं आया? तो क्या हुआ, आपके यहां टैक्स की चोरी कम हो गई। टैक्स की चोरी वास्तविकता में वैट सिस्टम लगाने से कम हो गई। और यह भारत में नहीं, हर जगह है। मैं ऐसे बहुत सारे उद्योगपतियों को जानता हूं। एक मेरे परिचित थे, वो एक खाने जो खाना सर्व करने वाली कंपनियां होती है ना, ऐसी कंपनी चलाते थे। वो बताते थे कि यार हम लोग तो हम लोगों ने एकदम सिंपल कर दिया है, जहां से भी हम मंगाते हैं अब तो हमने सबसे कह दिया है कि यार जब तक तेरा टैक्स रिसीट नहीं आएगा हमारी कंपनी तेरे साथ एक पैसे का धंधा नहीं करेगी। और हम लोग भाई अब हम टैक्स रिसीट के बिना धंधा ही नहीं करते। अच्छा, आपने कई बार देखा होगा, आप जैसे फ्लाइट टिकट बुक करो, तो एक और चीज देखो, आप एक फ्लाइट टिकट बुक करो तो आपको अक्सर मेल आता है, जैसे इंडिगो से आपने अपनी फ्लाइट टिकट बुक करी, आपको एक अलग से मेल आता है एक आध दिन बाद कि ये आपका जीएसटी का रसीद है। मान लो आपने दस हजार रुपए की फ्लाइट टिकट ली फॉर एग्जाम्पल, तो इसका क्या मतलब है कि उस दस हजार में से मान लेते हैं एग्जाम्पल के तौर पे कि तीन सौ रुपए टैक्स था, तीन सौ रुपए उसमें से जीएसटी था। तो इंडिगो वाले आपको खुद से वो तीन सौ रुपए की रसीद भेज देते हैं कि देखो भैया तुम्हारे से हमने तीन, तुम्हारा जो है ये तीन सौ रुपए का जीएसटी हमने डाल दिया है। क्योंकि मान लो आपका बिजनेस फ्लाइट हो, मैं जो फ्लाइट ले रहा हूं वो मैं वास्तविकता में किसी बिजनेस के काम के लिए ले रहा हूं, तो मैं वहां पे क्लेम कर सकता हूं कि भाई मेरे बिजनेस के खर्चे पे तीन सौ रुपए का जीएसटी इंडिगो जमा कर चुका है, ये देखो उसकी रसीद। तो आपको अक्सर आता होगा इस तरह का ईमेल कि ये आपकी जीएसटी की रसीद है। तो वो अगर आमतौर पे अगर आप व्यक्तिगत काम से जा रहे हो तो आपके काम की नहीं होती, लेकिन अगर आप बिजनेस फ्लाइंग करते हो तो आपके बहुत काम की होती है, आपका उससे जीएसटी बचता है। ठीक है, तो ये आपका एक वैट प्रणाली होती है, मूल्य वर्धित कर की प्रणाली। तो इससे क्या होता है, आपको सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो इसमें थी वो यही थी कि इससे करों में चोरी रुकती है।
टैक्स की जो चोरी है उसको रोकने में इसका बहुत बड़ा योगदान है। वैट की प्रणाली जब आई गई थी तो ये बहुत बड़ा एक सुधार भारत की कर व्यवस्था में माना गया था। वैश्विक स्टैंडर्ड का है, दुनिया भर में जो कर प्रणाली है वो इसी तरह से चलती है और ऐसे ही चलनी भी चाहिए। इससे वास्तविकता में करों का बोझ कम होता है। ठीक है, इस, इस बिंदु का आप यहां लिख सकते हैं, मैंने करों में समता लाना लिखा है, लेकिन ज्यादा बेहतर पॉइंट जो होगा वो होगा कि करों का वास्तविक बोझ जो है वो घटता है। करों का वास्तविक बोझ जो है वो घटता है। और आपको हमने क्या बताया था पहले भी कि भाई सरकारें जो होती हैं वो आमतौर पर यह कठिन निर्णय होता है कि कर ज्यादा होने चाहिए या कम होने चाहिए, लेकिन आपको मैंने क्या बताया था, करों में दक्षता होनी चाहिए, क्योंकि आप कर लेना चाहते हो, ऐसा नहीं कि आप बिल्कुल जीरो टैक्स करना चाहते हो, सरकारें टैक्स लेना चाहती हैं, लेकिन आप यह कोशिश करते हो कि अननेसेसरीली अवांछित तरीके से ज्यादा टैक्स ना लिया जाए, क्योंकि आप अगर अवांछित तरीके से ज्यादा टैक्स ले रहे हो तो वो पैसा जो सरकार कम ले रही है टैक्स में वो बाजार में प्रयोग नहीं होगा, और अगर वो बाजार में प्रयोग नहीं होगा तो बाजार में क्या कम हो जाएगी, मांग। और आप लोगों ने अगर मेरे से इकोनॉमिक्स पढ़ी है तो आपको पहले दिन से मैंने क्या बताया है कि इकोनॉमिक्स में किसी भी देश की अर्थव्यवस्था में सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या होती है जो उस अर्थव्यवस्था को ड्राइव करती है, वो चीज होती है मांग। तो यार मांग अगर आप कम हो जाएगी तो सरकार जो है वो, वो उतना अच्छा उसको नहीं लगेगा ना, ये कोई किसी भी देश का बाजार जो है वो खराब होगा। तो यहां पे क्या हो रहा है, क्योंकि आपकी कर प्रणाली फॉल्टी थी कि भाई आपने टैक्स तो लगाया था दस परसेंट ही, लेकिन जबरदस्ती वो एक आपका जो कैस्केडिंग इफेक्ट हो रहा था उसके कारण आप सोलह परसेंट टैक्स इकट्ठा कर रहे थे, जबकि आप नहीं चाहते थे, आपने दस परसेंट ही टैक्स लगाया था, सोलह परसेंट जबरदस्ती का इकट्ठा हो रहा था। तो वैट के कारण क्या हुआ, ये चीज बंद हो गई और करों का वास्तविक बोझ जो है वो नीचे आ गया। तो अर्थव्यवस्था में धन का जो एक धन जो है, धन का जो एक सर्कुलेशन है वो कम हो गया। ठीक है, तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज है, इसको भी हमको समझने की आवश्यकता है। ठीक है, चलिए, तो ये आपका बहुत ही सिंपल सी बात है, ये आपका हो गया वैट। समय कितना बचा है यार हमारे पास? आ, समय है दस मिनट है, तो हम एक और चीज पढ़ सकते हैं। हाँ, तो यार भारत में आप देखोगे तो उन्नीस सौ छियानवे से, ये ऐसे कोई नई चीज नहीं है, सरकारें जो है वैट को एक बहुत बड़े कर सुधार के रूप में लाने की दिशा में बहुत पहले से काम कर रही थी। ठीक है, आ, ये जो है आ, इस दिशा में सरकारें काफी समय से काम कर रही थी। तो सरकार ने 1996 में उत्पाद शुल्क जो है, जो एक्साइज होता है, उसको वैट विधि से लेना प्रारंभ कर दिया। फिर धीरे धीरे सरकारें जो है, क्योंकि यार देखो टैक्सेशन जो होता है ना वो बड़ा सेंसिटिव मामला होता है, कर जो होते हैं वो बड़ा सबके दिल के नजदीक होते हैं, केंद्र राज्य सबको लगता है कि यार हमारा राजस्व जो है वो अफेक्ट ना हो जाए। इसके दो कारण होते हैं इसके सेंसिटिव होने के। पहली चीज तो सबको ऐसा लगता है कि यार हमारे राजस्व जो है वो प्रभावित ना हो जाएं, हमारे राजस्व जो है वो घट ना जाएं, पहली चीज तो ये है। दूसरी चीज इसमें यह भी होती है कि सबको ऐसा भी लगता है कि यार आ, आ, कि यार राजस्व प्रभावित ना हो जाए और दूसरा वोटर नाराज ना हो जाए, कि अगर लोगों को यह लगा कि ये कर जो है ये अन्यायपूर्ण है या फिर ये कर जो है ये अहितकारी है, तो यार लोग फिर आपको चुनाव में दंडित करेंगे, है ना। राजनीतिक प्रभाव जो है करों का पड़ता है। मैंने आपको पहले भी बताया था, भारत में आमतौर पे अर्थव्यवस्था का चुनावों से ज्यादा संबंध नहीं होता। कोई भी भारत की अर्थव्यवस्था कैसे बढ़ रही है, कैसे घट रही है, इस आधार पर लोग वोट नहीं देते देश में। लेकिन तब भी एक तो मुद्रास्फीति का फर्क पड़ता है कि भाई आपके यहां अगर महंगाई बहुत बढ़ गई तो हो सकता है लोग सरकार को दंडित करें, यह आमतौर पर देखा गया है। या फिर आपके यहां टैक्सेशन का फर्क पड़ता है कि भाई आप, आपने अगर अनर्गल टैक्स लगा दिए तो फिर निश्चित तौर पर लोग जो है आपको दंडित कर सकते हैं। तो इसीलिए सरकार, केंद्र सरकार धीरे धीरे राज्यों को समझाने की कोशिश कर रही थी कि भाई तुम भी मानो, तो धीरे धीरे राज्यों में भी उत्पाद शुल्क, बिक्री कर वगैरह जो है इनको भी वैट के माध्यम से लेना शुरू किया गया। देखिए इंपॉर्टेंट चीज यह है कि कभी भी किसी भी स्तर पे किसी भी अर्थशास्त्री ने इसके खिलाफ आर्ग्यू नहीं किया है। यानी कि ऐसा नहीं हुआ है कि राज्य कह रहे हैं कि भैया ये दोषपूर्ण है, जैसे जीएसटी में कहा गया है कई बार कि यार ये तो राज्यों के अधिकार छीन लेगा, ऐसा मैं आपको आगे जीएसटी बताऊंगा। लेकिन वैट की जो प्रणाली है, इस प्रणाली के खिलाफ कभी भी कोई ऐसा कोई आर्थिक आर्ग्यूमेंट कभी नहीं आया कि यार ये जो प्रणाली है ये खराब है, ये दोषपूर्ण प्रणाली है, ये प्रणाली सही नहीं है, ये राज्यों के अधिकार छीन लेगी या ये संघवाद को नुकसान पहुंचाएगी, ऐसा कोई आर्ग्यूमेंट नहीं आया वैट के खिलाफ। वैट के वैट के खिलाफ जो, या वैट को लगाने में जो एक स्लो पेस रही, गति बहुत धीमी रही, उसके कारण जो थे एक यही था कि लोगों को ज्यादा समझ में भी नहीं आया वैट क्या है, और दूसरा यार एक कोई व्यवस्था जो चली आ रही होती है बहुत वर्षों से, उसको बदलना बड़ा मुश्किल काम होता है कि सबको उससे एक कंफर्ट होता है, सबको उसके साथ एक जुड़ाव होता है, सब लोग उससे परिचित होते हैं, तो एक नई व्यवस्था को लोगों के ऊपर डालना एक मुश्किल निर्णय होता है, आसान निर्णय होता नहीं है। तो इसीलिए वैट प्रणाली जो है उसका जो इंट्रोडक्शन है वो बहुत आसान नहीं रहा। ठीक है, धीरे धीरे 2008-9 तक सभी राज्यों में लागू हो गया। ठीक है, धीरे धीरे जो है आगे जाके लागू हो गया। और ये वैट जो था ये वास्तव में भारत के टैक्स रिफॉर्म का पहला कदम था। देखिए भारत का जो टैक्स रिफॉर्म है, भारत के जो कर सुधार हैं, ये कर सुधार जो हैं इसकी डिलीवरी अभी भी चल रही है, ये पूरी तरह से अभी भी समाप्त नहीं हुआ है। ये कई सारी किताबों में ऐसा लिखा हुआ है कि ये यहां से शुरू हुआ था और 2017 में जब जीएसटी आ गया तब ये कंक्लूड हो गया। मैं ये मानता हूं कि अभी भी कंक्लूड नहीं हुआ है, कि जीएसटी भी इसका एक पड़ाव है। अभी ये भारत के कर सुधार जो है इनको और आगे जाना है। और आगे कैसे जाना है मैं आपको आगे बताऊंगा जब मैं आपको जीएसटी बताऊंगा। यानी कि हमने भारत के टैक्सेशन के सुधार की प्रक्रिया को हमने वैट से शुरू किया कि यार वैट की हम प्रणाली लाए जो कि मैथमेटिकल थी, लॉजिकल थी, तार्किक थी, इसमें कोई खराब बात नहीं थी, उसके जरिए हम लेके आए। जीएसटी एक बहुत बड़ा परिवर्तन था, बहुत ज्यादा बड़ा परिवर्तन था, लेकिन अभी भी हम जीएसटी का जो सही स्पिरिट है वहां तक पहुंचे नहीं है। और मैं ये नहीं कह रहा कि हमने कोई गलती की है, क्योंकि सुधार धीरे धीरे हो तो भी कोई दिक्कत नहीं है। तो इस सुधार की दिशा में हम निश्चित तौर पे और आगे भी जाएंगे, ये सुधार अभी खत्म हुआ नहीं है, ऐसा मेरा मानना है। ठीक है, तो आ, इसीलिए 2017 में वस्तु और सेवा कर लागू किया गया, जो कि वैट, अच्छा जीएसटी भी आपका जो होता है ये याद रखिएगा, ये वैट प्रणाली से ही लगता है, यानी कि ये भी एक मूल्य वर्धित कर ही है, ये भी आपका पूरी तरह से वैट प्रणाली पे लगता है। आपको पूरे उत्पादन पे जीएसटी नहीं देना होता, आपको जीएसटी किस पे देना होता है, जितना आपने मूल्यवर्धन किया है उस पर। ठीक है, तो भारत में इस तरह से प्रक्रिया जो है ये प्रारंभ हुई। भाई वैट का अगर आप में से लोगों को, कुछ लोगों को याद हो तो आपने देखा होगा कि भारी विरोध हुआ था। दिल्ली वगैरह में व्यापारियों ने दुकानें बंद रखी थी, सड़कों पे चक्का जाम किया था, वित्त मंत्रियों को ज्ञापन दिए जाते थे, बहुत बहुत ज्यादा इसका विरोध हुआ था, अखबारों में आर्टिकल लिखे जाते थे और बहुत तरह की चीजें। हालांकि मैं, जैसे मैंने आपसे पहले भी बताया कि एकेडमिकली और इंटेलेक्चुअली, मतलब अर्थशास्त्री के तौर पे, एक अर्थशास्त्र के छात्र के तौर पे मेरे लिए बड़ा मुश्किल है कि मैं इसमें कोई भी कमी निकालूंगा, कोई कमी नहीं है, मतलब ये लॉजिकल तरीका है कि आपको टैक्स ऐसे ही लेना चाहिए, ये सही तरीका है। तो अब जो है वैट, लेकिन तब भी भाई राजनीति भी एक चीज होती है, लोगों की आ, आ, लोगों की मांगों को सुनना पड़ता है सरकारों को, इस कारण से वैट का भारी विरोध हुआ और इस विरोध का जो है काफी प्रभाव पड़ा, लेकिन सरकारें नहीं मानी क्योंकि मानना भी नहीं चाहिए था, कोई लॉजिक नहीं है। तो वैट के विरोध के प्रमुख कारण क्या थे, ऐसा क्यों हुआ? पहला जो होता है, मैंने आपको पहले ही बताया, जानकारी की कमी। लोगों को ऐसा लगा कि एक नया टैक्स आ रहा है, लोगों को ऐसा लगना शुरू हो गया कि यार जो टैक्स हम लेते हैं वो तो लेंगे ही, ऊपर से एक नया टैक्स और लगा देंगे, उसका नाम होगा वैट। ये इतनी कॉमन प्रॉब्लम थी कि मतलब मैं अभी भी मैं अभी भी आज की तारीख में भी अगर मैं चार बिजनेसमैन से बात करके पूछता हूं कि जब वैट आया था तो आपने क्यों विरोध किया था, वो यही कहते हैं कि अरे नया टैक्स लगा था वैट, जबकि वो सही नहीं है।
आपके एग्जिस्टिंग टैक्स को ही वैट में परिवर्तित किया गया था। तो यह जानकारी की कमी जो है कि भाई क्या किया गया, लोगों को ऐसा लगा कि एक अतिरिक्त टैक्स भी आपको देना पड़ेगा जिसका नाम होगा वैट, ठीक है, जबकि यह सच नहीं था, ठीक है। दूसरी चीज क्या थी, लोगों में विश्वास की कमी थी। विश्वास की कमी किस तरह से थी, लोग एक तो सरकार पे कम विश्वास करते थे, लोग ये मानते थे कि यार ये सरकारें जो हैं ये हमारा जो है शोषण ही करेंगी और कुछ नहीं करेंगी। दूसरा, लोगों को प्रक्रिया से समस्या थी कि यार अब क्या है, फालतू में मैं कहां अपने पीछे वाले वेंडर को ढूंढता रहूंगा। अब आपको यह करना पड़ेगा ना कि आप जैसे भाई भाई वाला ब्रेड वाला एग्जांपल, आप आटे वाले को ढूंढ के उससे बिल मांगोगे, तो लोगों का यह कहना था कि यार मतलब अब ये फालतू का काम बढ़ा दिया ना मेरे लिए, तो इसकी प्रक्रिया जो है, प्रक्रिया जटिल है। लोगों को लगा कि प्रक्रिया जटिल है और हमको फालतू में खर्चा करना पड़ेगा, सीए रखना पड़ेगा, इतने सारे ये पूरे खर्चे वर्चे करने पड़ेंगे, क्योंकि यार ये सब भी कॉस्ट होती है ना बिजनेस में, आपको अपने रिटर्न फाइल करने हैं ये सब। तो लोगों को लगा ये बड़ी जटिल प्रक्रिया है और इससे भी हमको बहुत दिक्कत होने वाली है। लोगों ने इस, इसलिए भी इसका विरोध किया। तीसरा और वास्तविक कारण जो था विरोध का, वो था ये कि यार व्यापारी वर्ग जो था, मैं कोई आक्षेप लगाए बिना कहना चाहता हूं ये कि वो करों की चोरी करना चाहता था काफी बड़ी संख्या में, और उनको ऐसा लगा था कि यार, जो कि सही भी लगा था, कि अगर ये व्यवस्था आ जाएगी, वैट की व्यवस्था आ जाएगी, तो करों की जो चोरी की संभावना है कि आप किस तरह से टैक्स बचा सकते हो, ये संभावना जो है ये घट जाएगी। मैं ये नहीं कह रहा कि टैक्स की चोरी खत्म हो जाएगी, लेकिन टैक्स चोरी की जो संभावनाएं हैं ये संभावनाएं घट जाएंगी, ये लोगों को लगा था और सही लगा था। ये एक पर्पस था वैट की व्यवस्था को लाने का कि यार ये संभावना आपकी कम की जाए। लोगों ने इसको भांप लिया कि यार इसमें तो हम टैक्स चुरा नहीं पाएंगे, तो लोगों ने इसका विरोध शुरू किया। हालांकि लोगों ने फिर यह भी समझा कि यार आखिरकार टैक्स कुल मिला के कम ही होंगे, टैक्स बढ़ नहीं रहे हैं। आप अगर थोड़ा बहुत टैक्स की चोरी कम भी करोगे तो भी टैक्स कुल मिला के घटेंगे ही, क्योंकि कैस्केडिंग टैक्स जो था वो बहुत ज्यादा महंगा पड़ता था, वो उतना महंगा आपको अब नहीं पड़ेगा। ठीक है, तो ये था हमारी वैट पे चर्चा। जीएसटी पे हम कल बात करेंगे, कल की क्लास से हम जीएसटी पे अपनी चर्चा शुरू करेंगे। वैट पर मैंने पूरी एक क्लास दी मूल्यवर्धित कर के आधार पे, क्योंकि मैं चाहता था कि इस कॉन्सेप्ट को आप सभी बहुत अच्छे से समझें, बहुत कायदे से इसको आप समझें। वैट पर काफी सारा मैंने प्रिपरेशन किया हुआ है, लेकिन वो आपको मैं अभी नहीं पढ़ाऊंगा, वो आपको हम कल पढ़ाएंगे। अब चलिए जल्दी से आपको एक प्रश्न दिखा देते हैं। हाँ, ये आपका आज का सवाल है, आपका सब्जेक्टिव प्रश्न बहुत ही सिंपल है। मूल्यवर्धित कर क्या होता है, यह कर उपभोक्ता को कैसे लाभ पहुंचाता है।
तो मूल्यवर्धित कर का जो कॉन्सेप्ट है, बस वो कॉन्सेप्ट आपको यहां पे लिखना है कि ये होता क्या है और एक कंज्यूमर को, उपभोक्ता को, एक एंड कंज्यूमर को ये कैसे लाभ पहुंचाता है, उसके लिए ये कैसे लाभप्रद होता है, ये बात आपको यहां लिखनी है। इस बात के बारे में आपको जानकारी प्रदान इस आज वाले इसमें आपको करनी है। ठीक है, सरल सा प्रश्न है, बिल्कुल सिंपल कॉन्सेप्चुअल सवाल है, ज्यादा मुश्किल सवाल नहीं दिया आपको मैंने, पर मूल्यवर्धित का कॉन्सेप्ट आपको समझ में आए ये अपने आप में बेहद आवश्यक है। अगर ये कॉन्सेप्ट आप नहीं समझेंगे तो काफी दिक्कत आपको आगे आएगी इकोनॉमिक्स को समझने में। ठीक है, जाते जाते मैं आपको फिर बता दूं कि यार P2I बैच जो है उसमें एनरोल करने का आज है लास्ट डे। 10 तारीख से बैच शुरू हो गया है, अभी इंट्रो क्लासेस चल रही हैं, सुबह 8 बजे क्लासेस होती हैं। ठीक है, हिंदी में भी उपलब्ध है, अंग्रेजी में भी उपलब्ध है, बाइलिंगुअल भी उपलब्ध है। प्रीलिम्स से लेके इंटरव्यू तक पूरी तैयारी आपकी कराएगा। अगर आप एजे लाइव कोड लगाएंगे तो आपको 29,999 का मिल जाएगा। ठीक है, तो आप अगर अब तक जुड़े नहीं हैं, जुड़ना चाहते हैं, StudyIQ नॉर्मली एक हफ्ते का मार्जिन देता था बाद में जुड़ने के लिए शुरू होने के बाद, इस बार केवल 2 दिन का मार्जिन दिया है। काफी एनरोलमेंट्स ऑलरेडी हो गए हैं। अब हम वास्तविकता में नंबर ऑफ एनरोलमेंट्स को सीमित करना चाहते हैं, तो अगर आप जुड़े नहीं हैं तो आप जल्दी से जल्दी जुड़िए इससे, और आप जो है एजे लाइव कोड लगा के 29,999 में आप इसको प्राप्त कर सकते हैं। याद रखिए आज लास्ट डे है, ठीक है, इस बात को आपको याद रखना है। और अगर आप मेरे से कोई सवाल पूछना चाहते हैं, कोई डाउट है आपके पास, अच्छा वैकल्पिक विषय भी आप कोई भी लेना चाहें इनमें से, तो आप एजे लाइव कोड लगा के जो भी न्यूनतम दाम है उस पर ले सकते हैं। साथ के साथ आपको अगर मेरे से कोई सवाल पूछना है, इस क्लास की प्रेजेंटेशन आपको मिलेगी atuljain UPSC गाइडेंस नाम के टेलीग्राम चैनल पे। अतुल अंडरस्कोर UPSC मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है, Atul dot Jain at the rate study I Q dot com मेरा ईमेल आईडी है, और StudyIQ डॉट कॉम हमारे संस्थान की वेबसाइट है, जहां पे जाके आप हमारे कोर्सेज, हमारी ऑफरिंग्स के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। मैं एक बार दोबारा से आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं कि आपने इस कार्यक्रम को सफल बनाया। आज हम इसके 100वें एपिसोड को समाप्त कर रहे हैं और मैं आशा करता हूं कि आने वाले दिनों में हम इसके और बहुत सारे एपिसोड्स देखेंगे। मैं आशा करता हूं कि तब तक आपका चयन हो जाए, लेकिन तब भी मैं एक शिक्षक के तौर पे आप सबका बहुत बहुत आभारी हूं कि आपने जो मेरी पढ़ाने की क्षमता है, जो मेरी समझाने की क्षमता है, उसका सम्मान किया और आप हमारे साथ जुड़े रहे। आप सभी का मेरे साथ जुड़ने के लिए आज बहुत बहुत धन्यवाद। मैं आपसे मिलूंगा शाम 4 बजे हिंदी में हिंदू के अपने सत्र के साथ। तब तक पढ़ते रहिए और अपना ध्यान रखिए। Thank you very much.